नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे चौधरी अजित सिंह के बारे में। कौन थे चौधरी अजित सिंह, क्यों उन्हें किसान नेता कहा जाता है? चौधरी अजित सिंह का जन्म 12 फरवरी उन्नीस सौ उनतालीस को बड़ोला गांव, जिला मेरठ में हुआ। चौधरी अजित सिंह के पिता का नाम Chaudhary Charan Singh, जो देश के पूर्व में प्रधानमंत्री रह चुके हैं। चौधरी अजित सिंह की माता का नाम गायत्री देवी और उनकी पत्नी का नाम राधिका। चौधरी अजित सिंह की दो बेटियां हैं, एक लड़का है, लड़के का नाम Jayant Chaudhary है। अब हम बात करेंगे चौधरी अजित सिंह की शुरुआती पढ़ाई। चौधरी अजित सिंह ने अपनी शुरुआती पढ़ाई Lucknow University से की। Lucknow University से उन्होंने बीएससी की और बाद में इंजीनियरिंग की पढ़ाई करने के लिए वह उन्होंने आईआईटी खड़गपुर ज्वाइन किया। बाद में वह America चले गए। America के इलिनॉइस इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से उन्होंने मास्टर ऑफ साइंस किया। अजित सिंह की हम बात कर रहे हैं। अजित सिंह 1960 के दशक में आईबीएम के साथ काम करने वाले पहले भारतीय थे। लंबे समय उन्होंने America में बिताया और 1980 में बाद में जब Chaudhary Charan Singh की तबीयत खराब होने लगी, 1980 के दशक में उन्हें भारत बुला लिया गया और 1986 में उत्तर प्रदेश की राज्यसभा से वो सांसद चुने गए और 1987 में लोकदल पार्टी का उन्हें अध्यक्ष नियुक्त किया गया और 1988 में जनता पार्टी का भी उन्हें अध्यक्ष नियुक्त किया गया। अजित सिंह वाजपेयी सरकार में 2001 से 2003 तक केंद्रीय मंत्री और 2011 में मनमोहन की सरकार में भी नागरिक उड्डयन मंत्री रह चुके हैं। अजित सिंह काफ़ी समय तक किसानों के बीच में रहे हैं, धरातल पर उन्होंने काम भी किया है, किसानों की आवाज़ बनकर संसद में भी उन्होंने काम किया है। हम बात करें 2009 की, 2009 में बागपत से जीतते रहे हैं अजित सिंह। अजित सिंह ने उन्नीस सौ नवासी में पहली बार लोकसभा चुनाव बागपत सीट से जीता। 1988 में अजित सिंह इसी सीट से बीजेपी के नेता सोमपाल शास्त्री से चुनाव हार गए। इसके बाद उन्होंने अपनी पार्टी राष्ट्रीय लोकदल आरएलडी बनाई और 1999 में चुनाव जीत लिया। इसके बाद वो लगातार 2009 तक इस सीट पर जीतते चले गए। 2014 में उन्हें बीजेपी के सत्यपाल से मात मिली थी। इसके बाद 2019 में उन्होंने मुजफ्फरनगर से लोकसभा चुनाव लड़ा, लेकिन हार का सामना करना पड़ा। अब हम बात करेंगे अजित सिंह। अजित सिंह लंबे समय तक, हम बात करें मोदी कार्यकाल, मोदी कार्यकाल को छोड़कर जो पीछे बाकी के कार्यकाल है, वीपी सिंह के कार्यकाल की बात करें या हम Manmohan Sarkar की बात करें या हम वाजपेयी सरकार की बात करें, अजित सिंह उन कार्यकाल में भी केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं और किसानों की अच्छी खासी उन्होंने आवाज़ संसद में उठाई है। हम बात करें अब Jayant Chaudhary की। Jayant Chaudhary उनके लड़के का नाम है। Jayant Chaudhary 15वीं लोकसभा में मथुरा से लोकसभा सांसद चुनकर संसद भवन में गए थे।
अजित सिंह किसानों के नेता हैं। अभी हम पीछे की भी बात करें, हम 20 अप्रैल को उन्हें कोरोना हो चुका था। कोरोना लंबा समय हो गया था, वो गुड़गांव के प्राइवेट हॉस्पिटल में एडमिट थे। अभी कल ही 6 मई को उनका देहांत हो गया। कोरोना से वो जंग लड़ रहे थे, कोरोना से जंग हार गए। अजित सिंह जनता के नेता थे, जनता उन्हें पसंद करती थी। काफ़ी पार्टी के लोगों में और जो उत्तर प्रदेश की जनता है, भारत की जनता है, उन्होंने एक अच्छे नेता को खो दिया है। तो ये Jayant Chaudhary और उनके पिता अजीत चौधरी के बारे में हम कुछ बातें आपको बता रहे थे। ये अजीत सिंह थे, इनके पिताजी Chaudhary Charan Singh देश के प्रधानमंत्री रह चुके हैं। अब Jayant Chaudhary की ऊपर जो पार्टी की जिम्मेवारी है, तो देखते हैं किस प्रकार वो अपनी जिम्मेवारी को निभाते हैं। तो धन्यवाद।